अमेरिका और चीन के बीच इन दनो ट्रेड वार चरम पर है और इस ट्रेड वार के दर्मियान ही अमेरिकी विदेश मंतरी माईक पॉंपियों ने चीन का दौरा किया और अब दोनों देशों के राश्चपतियों के बीच मुलाकात की खबरें आ रही हैं बताया जा रहा है कि अमेरिकी राश्चपती डोनाल ट्रम और चीनी राश्चपती शी जिन पिंग अर्जिंटीना में G20 सम्मिट के दोरान मुलाकात कर सकते हैं ये समिट अगले महीने नवंबर के आंतमी होगा बताया जा रहा है कि अगले महीने होने वाले इस मुलाकात में जिन्पिंग और ट्रम्प ट्रेड वार की वजह से जारी तनाव को कम करने के उपायों पर चर्चा कर सकते हैं आपको बदा दें की चीन और अमेरिका दोनों ने ही एक दूसरे के उत्पादों पर टैरिफ बढ़ा दिया है इसके बाद से ही बाजार पर असर पढ़ता नजर आने लगा है बढ़े हुए टैरिफ की वजह से दोनों देशों में सामानों की कीमतों में इजाफा हो गया है इंडोनेशिया के बाली में जारी ग्लोबल फाइनेंस की मीटिंग से अलग अमेरिका के वितमंत्री स्टीवन न्यूचिन ने बताया कि अभी तक इस मीटिंग पर कोई फैसला नहीं लिया गया है लेकिन टरम के शीर्श आर्थिक सलहकार लेरी कुडलो की माने तो बातचीत के लिए तैयारियां जारी है